एक तरफ जहां यूपी पुलिस बिल्कुल एक्शन मोड में है, वहीं आए दिन हत्या और मारपीट जैसे मामले सामने आते रहते हैं। जहां कभी कोई दबंग अपनी दबंगई दिखाता तो कभी कोई अपराधी पुलिस के साथ मुठभेड़ में उतर आता। कभी लाखों की चोरी की खबरें सामने आती तो कभी पुलिस के एक्शन से अपराधियों की रूह कांप जाती। योगी सरकार जुर्म का नामो निशान मिटाने के लिए बिल्कुल एक्टिव मोड में है। नमस्कार, आप देख रहे हैं Capital TV की स्पेशल स्टोरी और मैं हूं आपके साथ राजप्रीत कौर। आज आपको बताएंगे कि कैसे और क्यों दी व्यापारी को दरोगा ने थर्ड डिग्री और आखिर क्या था पूरा मामला। साथ ही बताएंगे कुछ ऐसे ही और मामलों के बारे में। तो बिना देरी किए चलिए शुरुआत करते हैं। व्यापारी को दरोगा ने दी थर्ड डिग्री, थाने में बेल्ट और डंडे से पीटा, पुलिस वालों पर FIR दर्ज। दरअसल Kanpur Police अपनी कार्यशैली के चलते अक्सर सुर्खियों में रहती है। एक तरफ जहां पुलिस आम जनता की सुरक्षा के लिए होती है, उनको हर मुसीबत से बचाने के लिए होती है, वहीं क्या हो अगर पुलिस ही आपकी जान की दुश्मन बन जाए तो। खैर, योगी पुलिस अपराध और अपराधियों पर तगड़ा एक्शन लेने के साथ ही बेगुनाहों को बराबर का इंसाफ देती है। वहीं ताजा मामला एक व्यापारी की पिटाई से जुड़ा है। आरोप है कि दरोगा ने दूसरी पार्टी का बकाया पैसा वसूलने के लिए व्यापारी को थाने में बुलाकर थर्ड डिग्री दी, उसे बेल्ट व डंडे से पीटा। व्यापारी के शरीर पर गहरे जख्म हैं। सीनियर अधिकारियों से शिकायत करने पर छह दिन बाद पुलिस वालों पर FIR दर्ज हुई है। दरअसल गुजैनी ए ब्लॉक निवासी कारोबारी ऋतिक गुप्ता और प्रदेश की हंसपुरम सरस्वती नगर में प्लाईवुड और हार्डवेयर की दुकान है। ऋतिक ने सौरभ को एक अन्य कारोबारी से मिलवाया था। सामान खरीदने के बदले सौरभ को कारोबारी से दो लाख रुपए लेने थे। जब कारोबारी ने पैसे नहीं दिए तो सौरभ ने ऋतिक पर पैसे लेने का दबाव बनाना शुरू कर दिया। दरोगा ने व्यापारी को पीटा। जब बात नहीं बनी तो सौरभ ने नौबस्ता थाने में ऋतिक के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई। आरोप है कि इंस्पेक्टर वीरेश यादव ने सौरभ के साथ मिलकर गुरुवार को ऋतिक को थाने बुलाया और धमकाया। जब बात नहीं बनी तो नौबस्ता थाने के इंस्पेक्टर वीरेश यादव ने पैसे वसूलने के लिए 25 जनवरी को ऋतिक को थाने में जमकर पीटा, उसे थर्ड डिग्री टॉर्चर भी दिया, उस पर बेल्ट और डंडे बरसाए। इसके चलते ऋतिक की हालत बिगड़ गई और उसे एक निजी अस्पताल में आईसीयू में भर्ती कराना पड़ा। इस मामले में व्यापारियों ने पुलिस कमिश्नर अखिल कुमार को आरोपी इंस्पेक्टर के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज करने के लिए प्रार्थना पत्र दिया था। पुलिस कमिश्नर के आदेश पर नौबस्ता पुलिस ने आरोपी इंस्पेक्टर वीरेश यादव, कारोबारी सौरभ और अन्य पुलिस कर्मियों के खिलाफ आईपीसी की धारा 308 समेत अन्य धाराओं में रिपोर्ट दर्ज की है।
व्यापारियों की चेतावनी पर दर्ज हुई रिपोर्ट। व्यापारी न्याय संघर्ष समिति के संयोजक और उत्तर प्रदेश प्रांतीय व्यापारी मंडल के प्रदेश अध्यक्ष अभिमन्यु गुप्ता एक निजी अस्पताल में पीड़ित व्यापारी से मिलने पहुंचे थे। पूरा मामला समझने के बाद व्यापारियों का एक दल अभिमन्यु गुप्ता के साथ पुलिस कमिश्नर अखिल कुमार से मिलने पहुंचा और आरोपी Inspector और व्यापारी के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई। साथ ही चेतावनी दी कि यदि रिपोर्ट दर्ज नहीं हुई तो वे सड़कों पर उतरकर प्रदर्शन करेंगे। पुलिस कमिश्नर के आदेश पर छठे दिन मामले में रिपोर्ट दर्ज हुई। वहीं चलिए आपको ऐसे ही एक और मामले के बारे में विस्तार से हमारी इस स्पेशल स्टोरी में बताते हैं। दरअसल उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर जिले से एक अजीबोगरीब मामला कुछ दिन पहले सामने आया था। यहाँ एक दुकानदार की पिटाई का वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हुआ था। दरअसल इस वीडियो में एक सिपाही उस दुकानदार को थप्पड़ मारते हुए दिख रहा है। पिटाई का कारण पूछे जाने पर सिपाही कहता है कि वो लड़का उसके सपने में आता है, उसे परेशान करता है, उसकी वजह से ना तो वो सो पाता है और ना ही चैन से खा पाता है। इस वीडियो के संज्ञान में आने के बाद पुलिस अधीक्षक ने आरोपी सिपाही को निलंबित कर दिया है। जानकारी के मुताबिक विंध्याचल थाना क्षेत्र के अमरावती चौराहे पर आयुष मोदवान की दुकान है। वो अपनी मां के साथ इस दुकान को चलाता है। बीते दिन विंध्याचल थाने में तैनात सिपाही राम विलास पासवान उसकी दुकान पर आया। उसे बाहर बुलाकर बिना कुछ बताए थप्पड़ मारने लगा। दुकानदार उससे कारण पूछा तो वो कहता है, तुम मेरे सपने में आकर मुझे परेशान करते हो, तुम्हारी वजह से ना तो मैं ठीक से खा पाता हूँ और ना ही ठीक से सो पाता हूँ। सिपाही की बात सुनकर घटनास्थल पर मौजूद लोग हैरान रह गए। यही नहीं, आरोपी सिपाही ने उसे धमकी भी दी कि यदि वो उसके सपने में आएगा तो दोबारा से वो उसे मारेगा। इस बार उसे थाने ले जाकर हवालात में बंद कर देगा। ये अजीबोगरीब घटना वहां लगे एक सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई। पीड़ित आयुष ने सीसीटीवी फुटेज के साथ आरोपी के खिलाफ लिखित शिकायत दर्ज करा दी। इसी बीच पिटाई का वीडियो सोशल मीडिया पर भी वायरल हो गया। पुलिस अधीक्षक अभिनंदन ने इस मामले को संज्ञान में लेकर त्वरित कार्रवाई की है। पुलिस अधीक्षक अभिनंदन ने विंध्याचल थाने पर नियुक्त आरक्षी रामविलास पासवान द्वारा दुकानदार के साथ दुर्व्यवहार करने पर निलंबित कर दिया है। इसके साथ ही इस मामले के जांच के आदेश दिए हैं। ये घटना मिर्जापुर ही नहीं, पूरे देश में लोगों के बीच कौतूहल का कारण बन गई है। सोशल मीडिया पर लोग आरोपी सिपाही पर आरोप लगा रहे हैं कि वो अपनी वर्दी की हनक दिखा रहा था, दुकानदार की पिटाई करके इस इलाके में अपनी धाक जमाने की कोशिश कर रहा था। खैर, जो भी सच हो जांच में सामने आ ही जाएगा।
बताते चले कि उत्तर प्रदेश पुलिस की बर्बरता की कई घटनाएं सामने आती रहती हैं। कई बार मित्र होने का दावा करने वाली यूपी पुलिस अपनी हरकतों की वजह से पुलिस महकमे को शर्मसार कर देती है। कुछ दिन पहले ही कानपुर में थाने बुलाकर एक युवक को बुरी तरह से मारने पीटने की घटना सामने आई थी। ये घटना कानपुर के नौबस्ता थाना क्षेत्र की है। आरोप है कि विशेष नामक युवक को पुलिस ने थाने पूछताछ के लिए बुलाया। उसके बाद दरोगा विश्वेश्वर यादव ने पीड़ित को पीटना शुरू कर दिया। दरोगा ने पीड़ित को इतना पीटा कि वो अधमरा हो गया। उसकी हालत देखकर पुलिसकर्मियों के हाथ पांव फूल गए। इसके बाद आनन फानन में उसे नजदीकी अस्पताल में भर्ती कराया गया। इस घटना की सूचना मिलते ही पीड़ित के परिजनों ने थाने पर हमला बोल दिया। वहां लोगों ने पुलिस के खिलाफ जमकर नारेबाजी की और पुलिस कर्मियों को जमकर कोसा। इसकी सूचना मिलते ही आरोपी दरोगा गायब हो गया, लेकिन आला अधिकारियों ने आरोपी को निलंबित करते हुए उसके खिलाफ विभागीय जांच के आदेश दिए। वहीं कुछ दिनों पहले यूपी की राजधानी लखनऊ से चारबाग और नाका के होटलों से चेकिंग के नाम पर वसूली करने वाले दसवीं फेल फर्जी Inspector को पुलिस ने गिरफ्तार किया था। आरोपी के पास से बंदूक जैसा दिखने वाला लाइटर भी बरामद हुआ है। जानकारी के मुताबिक आरोपी ने होमगार्ड विभाग में नौकरी के नाम पर कुछ लड़कियों से पैसे ऐंठे थे। वहीं पुलिस ने आरोपी को वर्दी के साथ गिरफ्तार किया था। पुलिस ने बताया कि लखनऊ के नाका थाना क्षेत्र में शिकायत मिली थी कि एक व्यक्ति पिछले कई महीने से चारबाग और नाका इलाके के होटलों में जाकर फायर उपकरण न होने का हवाला देकर संचालकों और मैनेजर को रौब में लेकर उनसे वसूली करता था। इसके अलावा उसने होमगार्ड विभाग में नौकरी लगाने के नाम पर छह लड़कियों से भी लाखों की ठगी की। वहीं एडीसीपी पश्चिम चिरंजीवी नाथ सिन्हा ने बताया कि आरोपी देवरिया का रहने वाला है, उसे गिरफ्तार कर लिया गया है। खैर, योगी पुलिस चुन चुन के अपराधियों को उनके किए की सजा देती रही है। कोई भी अपराधी पुलिस और सीएम योगी की पैनी नजर से बच नहीं सकता। हर एक गुनहगार को योगी के हंटर की मार पड़नी है। खैर, स्पेशल स्टोरी में आज के लिए बस इतना ही। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Capital TV uttar pradesh। नमस्कार।